ये बैट बहुत ज़बरदस्त है यार। ए, ये ले सकता हूँ क्या?
नहीं वो शो पीस है।
चौबीस है?
हाँ।
आप तुषार और tennisbats.com के इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं और अक्षय आए हैं सेवेंटी सेवेंटी के akash sports में जो कि आता है चेंबूर में। और आज अक्षय यहाँ से कुछ शॉपिंग कर रहे तो अक्षय ने तो पहला ही टी शर्ट ये शॉप कर लिया है। तो ये सेवेंटी सेवेंटी की रेनी सीज़न की एक स्लीवलेस टी शर्ट है। और जैसे ही अक्षय यहाँ पे आए तो उसने पहले ये टी शर्ट सिलेक्ट कर ली। अभी बहुत सारा शॉपिंग करना बाकी है और अक्षय को हम यहाँ से akash sports की एक player edition rainy season bat भी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल के चैनल पे सब्सक्राइब नहीं है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कीजिए। तो सबसे पहली बात दोस्तों आ, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि akshay mahadik जो है वो हमारे टेनिस बैट चैलेंज टू के विनर थे और जो कि हुआ था सेंट्रल मैदान में, जो कि आता है थाने में। और ये जो टेनिस बैट चैलेंज टू था वो हमारे चैनल पे हमने दिखाया था और बहुत ही ज़बरदस्त कंपटीशन हुआ था। चार प्लेयर थे और चारों में से अक्षय ने वो कंपटीशन जीता और जीती हमारी सीके किंग की एक बढ़िया बैट। तो आप सभी लोगों को मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारी जो सीके किंग इलेवन की जो टीम है उसमें akshay mahadik हमारे लीड बैट्समैन है और अच्छे बॉलर भी है, अच्छे फील्डर भी है। तो आज हम akshay mahadik से कुछ बातें करेंगे कि वो टेनिस क्रिकेट में कैसे आए, कैसे उन्होंने स्टार्ट की और आगे कैसे और खेलने वाला है टेनिस क्रिकेट। तो अक्षय, सबसे पहले तो इस सेवेंटी सेवेंटी के akash sports में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
तो टेनिस बैट चैलेंज जो हुआ, ओके, वहाँ उसमें तो आपने बहुत बढ़िया बॉलिंग की, बहुत बढ़िया बैटिंग की और अच्छे अच्छे प्लेयर्स थे। तो आ, कैसा था ये टेनिस बैट चैलेंज टू का सफ़र और आपको मतलब ये ओवरऑल कंपटीशन था वो कैसा लगा?
अ, सबसे पहले तो मैं बोलूँगा कि आपको धन्यवाद बोलूँगा कि उन्होंने मेरे को टेनिस बैट चैलेंज में एक चांस दिया। मेरे लिए बहुत अच्छा और बहुत अलग सा एक्सपीरियंस था। और कुछ प्लेयर रहते हैं जो नए बॉल के लिए सिर्फ बने हुए रहते हैं और अपना चैलेंज पूरा नया बॉल और नया बैट के साथ हुआ था। और मतलब मैं कभी नए बॉल पे ज़्यादा जाता नहीं हूँ, लेकिन वो चैलेंज में मैंने नए बॉल को फेस किया और वहाँ पे मैं बड़े बड़े छक्के मारे, तो बहुत अलग एक्सपीरियंस था और मेरा कॉन्फिडेंस तब से बहुत बढ़ा कि मैं जाके नए बॉल पे भी छः मार सकता हूँ। तो बहुत अलग और बहुत मज़ा आया वो कॉन्फिडेंस, वो बहुत अच्छा था मेरे लिए वो कंपटीशन।
ओके, अभी थोड़ा सा आपके टेनिस क्रिकेट या क्रिकेट की बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं। टेनिस क्रिकेट खेलने से पहले क्या आप सीज़न क्रिकेट खेलते थे? मैंने कभी एक्चुअली सुना नहीं है, इसके लिए मैं पूछ रहा हूँ जस्ट।
हाँ, मैं सीजन क्रिकेट भी खेलता था, लेकिन उसके पहले मैं गांव में हम लोग अंडरआर्म क्रिकेट खेलते थे, जो कि रबर पेप्सी बॉल का था। तब से क्रिकेट चालू हुआ है। तो बहुत अंडरआर्म क्रिकेट में हम मेरा बहुत सारा मतलब नाम था गांव में, आजू बाजू के गांव में। उसके बाद जैसे कॉलेज विलेज में जाने लगा तो थोड़ा लेदर क्रिकेट का खेलने का मौका मिला मेरे को, तो मैंने लेदर क्रिकेट भी चालू किया। और मैं अखिल महाराष्ट्र ग्रामीण क्रिकेट एसोसिएशन की तरफ से स्टेट लेवल क्रिकेट खेलता था।
अच्छा।
तो सीजन बॉल पे तो वो भी बहुत एक्सपीरियंस था, मैं बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत मज़ा आता था बॉलिंग करने के लिए।
अच्छा।
तभी मैं सिर्फ मैं बॉलर ही था सीजन बॉल पे। अच्छा, मतलब फर्स्ट स्पेल सेकंड स्पेल इतना मतलब मेन बॉलर था, लेडर बॉलर था, बहुत मज़ा आता था उस पर। लेकिन बाद बाद में थोड़ा सा वो साइड लाइन हो गया और टेनिस क्रिकेट चालू हो गया।
जी।
जब मैं ठाणे शिफ्ट हो गया तो ठाणे में जब से आया हूँ तब से टेनिस क्रिकेट ही खेल रहा हूँ। और वही सेंट्रल ग्राउंड अभी मेरा होम ग्राउंड ही है वहाँ पे।
अच्छा, तो अभी आप जो टेनिस क्रिकेट खेल रहे हैं, अभी जो थाने में आप खेल रहे हैं, आपके टीम का नाम स्पार्टन है, बराबर?
यस, थाने स्पार्टन्स।
ओके, स्पार्टन। तो आपका ये जो पूरा टीम है उसमें कितने ग्रुप में कितने लड़के हैं?
हम ग्रुप में लगभग 40 से 50 लोग हैं।
अच्छा।
हम लोग हमें रेगुलरली हम लोग 20-25 लोग तो रेगुलर रहते हैं वहाँ पे खेलते हुए। तो बहुत मज़ा आता है कि इतने ब, इतना बड़ा जो अपना ग्रुप है उसमें से अपन आगे जाते हैं, अपने को खेलने का मौका मिलता है, एक टीम लीड करने का भी मौका मिलता है, तो बहुत अलग आता है, मज़ा आता है बहुत।
ओके, आप आपको मैंने देखा है कि जब भी आप ग्राउंड पे आते हैं सेंट्रल मैदान पे, तो डॉट आपकी जो टीम है वो प्रैक्टिस सात बजे शुरुआत करती है।
यस, हाँ,
ओके, तो मैं कभी भी जब भी ग्राउंड पे आता हूँ तो आपका तो प्रैक्टिस शुरू ही हो जाता है।
यस,
एक्चुअली मैं दोस्तों आपको एक बताना चाहता हूँ कि इनके जो पिच है, इनका जो पिच है स्पार्टन का, उसके साइड में मिडल में हमारा टीम का पिच है। तो मैं भी वीरेश्वर से मैं खेलता हूँ, तो हमारा ग्रुप का नाम है वीरेश्वर। तो आ, हमारा थोड़ा सा लेट प्रैक्टिस शुरुआत होती है, लेकिन स्पार्टन वाले जो आप लोग हैं वो बराबर सात बजे शुरुआत करते हैं और प्रैक्टिस होने के बाद ये मैचेस भी खेलते हैं, रोज़ मैचेस खेलते हैं। तो ये एक मुझे एक अलग बात लगी, क्योंकि अब तक के मतलब अभी तक मैंने जितना भी मैंने आज क्रिकेट देख रहा हूँ, टेनिस क्रिकेट जहाँ पे प्रैक्टिस देख रहा हूँ, वहाँ पे प्रैक्टिस करने के बाद तुरंत मैच में कभी मैंने ज़्यादा कभी देखा नहीं, ना कभी सुना है।
यस, हाँ, यस, यस,
लेकिन जब भी आप लोगों का मैंने प्रैक्टिस देखा, जब भी आप लोग मैच खेलते हो, तभी एक अलग ही एक्सपीरियंस वो मिलता है। और अच्छी बात है एक्चुअली रोज़ मैच खेलना और रोज़ चैलेंजेस एक्सेप्ट करना, ये एक अलग ये बनता है, मतलब एक एक्सपीरियंस मिलता है।
यस,
अभी थोड़ा सा बात करते हैं लेदर क्रिकेट की। तो कभी ऐसा लगा था कि लेदर क्रिकेट में से मैं टेनिस क्रिकेट खेलूँगा, या फिर अभी टेनिस क्रिकेट आप खेल रहे हैं तो ऐसा कभी लग रहा है कि लेदर खेल रहा था वही अच्छा था, ऐसा कुछ?
एक्चुअली जब मैं लेदर खेलता था तो कभी टेनिस को हाथ भी नहीं लगा। मेरे कोच ने बता के रखा था कि टेनिस को जाना ही नहीं है। तो आप कभी अभी भी दापोली जाओगे मतलब मेरे गांव में जाओगे तो मैं टेनिस क्रिकेट के लिए मेरा बिल्कुल नाम नहीं है, लेकिन लेदर क्रिकेट के लिए एज अ फास्ट बॉलर मेरा बहुत नाम है उधर। तो तब से मैं कभी सोचा नहीं था कि मैं फिर टेनिस क्रिकेट जाऊंगा, लेकिन जब धीरे धीरे आगे आगे खेलते रहे फिर थोड़ा सा प्रॉब्लम आने, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आने लगे थोड़े थोड़े, तो फिर मैंने वो थोड़ा साइड लाइन कर दिया और फिर इधर थाने में आके टेनिस क्रिकेट चालू कर दिया। तो अभी जब से टेनिस क्रिकेट चालू किया है तो अभी लेदर क्रिकेट खेलने में मतलब कभी मौका मिलता है तो मैं जाता हूँ, लेकिन अभी वो थोड़ा साइड लाइन ही हुआ है। अभी खाली मैं टेनिस क्रिकेट ही खेलता हूँ और उसमें बहुत मज़ा आता है। मेरे को बाहर से बुलाते खेलने तभी मैं जाता हूँ, नहीं तो मैं अपना थाने पर स्पार्टन टीम के साथ हमेशा उनके लिए अवेलेबल हूँ हंड्रेड एनी टाइम।
ओके, अभी बात करते हैं थोड़ा मैचेस के बारे में। तो आपने कभी किसी बड़े प्लेयर को बॉलिंग की है या आपने किसी एक बड़े बॉलर को कभी फेस किया है और कैसा था वो एक्सपीरियंस?
एक्चुअली एक्सपीरियंस था अलीबाग में हम लोग खेल रहे थे, थॉमस डायस करके एक बड़ा बैट्समैन है अपना टेनिस क्रिकेट में हम लोग खेलते हैं।
हाँ, पता है, थॉमस डायस।
और तो थॉमस थॉमस डायस के सामने मैंने बॉलिंग करना चालू किया था, पहला ही ओवर था और मेरे को पता नहीं था कि मेरे पास आगे सामने थॉमस डायस खेल रहा है करके, क्योंकि मैं टेनिस क्रिकेट ज़्यादा देखता नहीं था क्योंकि मैं जस्ट लेदर से आया हूँ। और वेरी फर्स्ट बॉल में उनका एज लग के कीपर ने कैच छोड़ा था। उसके बाद वो ओवर में मैंने मेरे को थॉमस डायस ने तीन छक्के मारे थे, वो एक एक्सपीरियंस है। उसके बाद अगले ही साल मैं फिर से उधर अलीबाग उसी विकेट पे गया था, तो वो सबसे शायद मेरे क्रिकेटिंग करियर का थोड़ा सा मतलब मैं ऐसा दिन था कि मैं कभी याद ना कर सकूं, क्योंकि वो मैच ऐसा था कि विकेट चले गए दो तीन और मैं बैटिंग के लिए गया था। सामने आशीष अगरकर करके एक बड़ा नाम है, वो भी टेनिस क्रिकेट का, वो बॉलिंग कर रहा था। तो वहाँ पे मैंने, उन्होंने शायद एक वाइड डाला था, बाकी मैंने वो मेडन और पूरा मेरे मतलब छः डॉट बॉल उसके ओवर में मैंने खा लिए। तो वो शायद एक थोड़ा सा मेरे क्रिकेटिंग करियर का सबसे वो बुरा दिन मैं बोलूँगा, काला दिन।
आपने अभी नाम क्या बताया?
आशीष आगरकर।
आशीष आगरकर।
यस,
अच्छा, आशीष आगरकर, ये मतलब कहाँ से बिलोंग करते हैं?
ये शायद दिल्ली से बिलोंग करते हैं, दिल्ली से आते हैं ये लोग, लेकिन प्रोफेशनल क्रिकेटर है।
अच्छा अच्छा, अलीबाग में आए थे।
अलीबाग में खेलने आए थे, बड़ा टीम था उनका और हमारे भी दो तीन विकेट अच्छे अच्छे विकेट गए थे, तो मैं गया था बैटिंग के लिए।
छः बॉल डॉट, वो भी आपको, मतलब <laughs> मतलब ये एक्चुअली मैंने कभी आ, सोचा भी नहीं था कि ऐसा कभी भी आपको कोई डॉट कर सकता है, क्योंकि आ, आ, आप एक तो पूरा आप बाहर आके खेलते हो, और आपके जैसे प्लेयर को डॉट करना मतलब मैं तो सोच ही नहीं सकता कि कैसा है, मतलब पूरा आपको शायद रीड कर लिया था।
डॉट, यस। हाँ रीड कर लिया था और बहुत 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 लंबे से बॉल घुमा रहा था वो, और सीमेंट का विकेट था और मेरा एकदम मतलब टेनिस क्रिकेट पूरा नया नया था, मतलब मैं जस्ट क्रिकेट क्रिकेट में ऐसे पैर रखा था तो वो था। लेकिन एक था कि यार क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, तो मैं वो था।
हम्म।
थोड़ा टाइम लगा उसमें से बाहर निकलने के लिए, लेकिन जब मैं बाहर निकला तो फिर पीछे मुड़ के नहीं देखा फिर से।
आपने सीजन क्रिकेट के बाद जब भी आप टेनिस क्रिकेट में आए, आपको कब ऐसा लगा कि आपने टेनिस क्रिकेट पूरा एडजस्ट कर लिया है अपने आप को? कितना टाइम लगा उसको, कितना टाइम पीरियड लगा? एक साल, चार महीने, पाँच महीने?
लगभग एक साल चला गया, क्योंकि क्या हुआ था कि बैटिंग तो मैं करता नहीं था ज़्यादा, जब प्रैक्टिस के लिए आता था तभी बैटिंग करता था, लेकिन एज अ बॉलर करके मैं जो था, मेरा रिदम था, जो मेरा रनअप था, तो बहुत मुश्किल आई थी। मैंने तभी नए नए आ रहे तभी दो तीन स्टम्प भी तोड़े थे, इतना पेस था मेरा टेनिस का। लेकिन जैसे जैसे मैं आगे खेलता गया तो मेरे को रीड करने लगे, तो मैं छक्के विक्के खाने लगा। तो मेरे को लगा कि अभी टेनिस क्रिकेट में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की जरूरत है, स्लोअर डिलीवरी, कटर बिटर बॉल डालने की जरूरत है। तो आहिस्ता आहिस्ता मैंने चालू कर दिया cutter ball, slower delivery, leg cutter, तो अभी चल रहा है।
अच्छा अच्छा, ओके ओके। तो अभी बात करते हैं थोड़ा सा आ, आपके आ, कोई ऐसा आ, मतलब अभी टेनिस क्रिकेट इतना बड़ा हो गया, बहुत सारे प्लेयर हैं, तो आप कौन से प्लेयर को फॉलो करते हैं?
हम्म। Yes.
आ, बहुत सारे ऐसे नाम हैं, उस्मान पटेल है, कृष्णा सातपुते है, फरदीन काजी है, विश्वजीत ठाकुर है।
हाँ, उस्मान पटेल,
विश्वजीत ठाकुर दोनों करते हैं, बॉलिंग भी करते हैं, बैटिंग भी करते हैं।
यस यस।
तो आपको क्या लगता है कि आ, मतलब आपको आपका चॉइस क्या है इनमें से?
मैं तो पहले तो टेनिस क्रिकेट ज़्यादा देखता नहीं था, तो अभी अभी देखना चालू कर दिया मैंने। तो बहुत सारे प्लेयर है कि मैं उनको देखना पसंद करता हूँ कि यार मैं इनसे अलग, क्योंकि हर एक प्लेयर का अलग अलग खूबी रहता है, तो उनसे अलग अलग शॉट्स अपने को सीखने मिलते हैं। जैसे कि अभी ठाणे में राहुल कश्यप है, राहुल कश्यप जैसा पूरा कवर में खेलने वाला कोई नहीं है, तो उसको देख देख के मैं अभी अभी स्टार्ट किया है कवर में खेलना, पॉइंट पे खेलना। तो वैसे अगर मैं प्रोफेशनल क्रिकेट की बात करूँ तो मैं विश्वजीत ठाकुर को थोड़ा फॉलो करता हूँ, क्योंकि उन मेरा एक्शन भी थोड़ा थोड़ा उनके जैसा है बॉलिंग का, और वो दोनों भी करते हैं, उनका पेस है, सब है। तो थोड़ा थोड़ा विश्वजीत ठाकुर और Ravi Bumbak as a fast bowler मैं उनको फॉलो करता हूँ। और बैट्समैन में जाओगे तो थॉमस डायस और कृष्णा सातपुते।
अच्छा, थॉमस डायस और कृष्णा सातपुते।
कृष्णा सातपुते, हाँ।
आपने हेलीकॉप्टर शॉट जो है, जो कृष्णा सातपुते खेलते हैं, ठीक है, वो तो आपने टेनिस बैट चैलेंज में मारा नहीं, ठीक है, <laughs> ओके।
हाँ। हाँ हाँ। <laughs>
तो ऐसा आपको मतलब बाद में फील हुआ कि मुझे मारना चाहिए था, या फिर जैसा बॉल है वैसा ही आपने मारा?
जैसा बॉल है वैसा ही मैं मारा, और वैसा ही करना भी चाहिए मेरे ख्याल से। और हेलीकॉप्टर शॉट का तो मैं एम एस धोनी का सबसे बड़ा फैन हूँ, तो हेलीकॉप्टर शॉट मैं बचपन से ट्राई करता था कि हेलीकॉप्टर शॉट, हेलीकॉप्टर शॉट, तो कभी बॉल आता है तब भी ट्राई करते हैं, नहीं तो खाली ऐसा अगला ऐसा शॉट अपन ज़्यादातर नहीं खेला।
हम्म। हाँ, अभी थोड़ा सा बात करते हैं कि टेनिस बैट चैलेंज टू जो हुआ, ओके, तो इसके बाद में टेनिस बैट चैलेंज थ्री में आप क्या देखना चाहते हैं?
टेनिस बैट चैलेंज थ्री में मैं देखूंगा कि मतलब जो टू था वही सही था, उसमें कुछ नहीं। खाली मैं अभी और कर सकता हूँ कि थ्री सिक्सटी अपन ग्राउंड देख सकते हैं, गोल पूरा गोल ग्राउंड जहाँ पे अपन खेलेंगे, तो वो एक मैं कर सकता हूँ।
अच्छा।
बाकी तो टेनिस बैट चैलेंज बाकी प्रॉपर ही हुआ है और आगे भी मेरे मेरे को बहुत मतलब होप से कि आगे भी अच्छा ही होता रहेगा।
अच्छा। अगर आपको वापस एक बार चांस मिले टेनिस बैट चैलेंज में, एक्चुअली हमारा कॉन्सेप्ट ऐसा है कि एक बार जो टेनिस बैट चैलेंज में जीत गया तो उसको चांस देना नहीं है, लेकिन ये टाइम पे हम लोग थोड़ा ट्राई करेंगे। लेकिन अगर आपको चांस मिले टेनिस बैट चैलेंज थ्री में आने का, फोर में आने का, फाइव में आने का, तो आपको कौन सा कॉम्पिटिटिव प्लेयर आपको खेलने के लिए आपको मज़ा आ जाएगा?
अ, वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन अभी अपने चैनल पे एक योगेश गंबे का इंटरव्यू हुआ था, दादा का, दादा बोलता हूँ उनको, तो शायद मैं बोलूँगा कि मेरे को उनके साथ एक चैलेंज खेलना है क्योंकि उनका बैटिंग बहुत ज़बरदस्त है और मतलब जब जितना अपना कॉम्पिटिटिव इतना अच्छा उतना अपने को भी उतना मज़ा आना चाहिए और वो अपना भी एक अपना टेस्ट होता है कि यार इतने अच्छे बॉलर बैट्समैन को अपन किधर बॉल करेंगे या किधर बैटिंग बॉल शॉट कौन से शॉट खेलने चाहिए।
चलिए अभी बात करते हैं रेनी सीजन क्रिकेट की, ठीक है। तो अभी रेनी सीजन शुरू हो गया है और आप अभी रेनी सीजन क्रिकेट भी अच्छा खेल रहे हैं, मैं देख रहा हूँ आपकी बैटिंग बहुत ज़बरदस्त चल रही है। तो आ, क्या कहना चाहते हैं कि कभी आपने <laughs> सोचा था कि रेनी सीजन भी अभी खेलूँगा, हार्ड टेनिस के बाद रेनी सीजन भी खेलूँगा? और आ, और एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई सॉफ्ट टेनिस के मैचेस में अगर कोई बुलाए तो क्या आप जाएंगे वहाँ पे, या फिर आप सिर्फ ये दो दोनों ही फॉर्मेट में खेलेंगे, रेनी सीजन और हार्ड टेनिस?
मेरी पहली कोशिश तो यह है कि मैं हार्ड टेनिस और सिर्फ रबर बॉल रेनी सीजन ही खेलूँ। रेनी सीजन भी कम खेलूँ क्योंकि उसका रीज़न ये है कि अभी एक दो साल से मैं थोड़ा सा इंजरीज से जूझ रहा हूँ, थोड़े बहुत मेरे को इंजरीज भी बहुत हुई है, तो थोड़ा सा फिटनेस पे भी ध्यान रखना है, तो इसके लिए अभी थोड़ा रेनी सीजन भी थोड़ा सा कम करना ऐसा सोचा था मैंने। लेकिन क्या होता है वो क्रिकेट का जो अपने ऊपर जो जादू चला हुआ है ना, वो ऐसे घर बैठे हुआ ना होता नहीं है।
करेक्ट करेक्ट
तो और मेरा सबसे पहले चीज़ तो मेरा टीम, मेरे टीम ने मेरे को हमेशा हर वक्त सपोर्ट किया, ठाणे स्पार्टन ने, उनके मेंबर ने। तो और जो सेंट्रल में खास करके जो सेंट्रल में मेरे को जो प्यार मिला है ना, तो मेरा भी एक जिम्मेदारी है कि अभी मैं मतलब वो प्यार को थोड़ा सा उनको भी दिखाऊं कि यार मैं भी खेल सकता हूँ।
करेक्ट करेक्ट
तो इंजरी के बावजूद भी मैंने खेलना कभी छोड़ा नहीं, लेकिन वो भी है कि अगर अपने को लॉन्ग टर्म खेलना है तो थोड़ा अपने फिटनेस पे भी ध्यान देना ज़रूरी है। तो बहुत मज़ा आता है रेनी सीजन में भी खेलने के लिए, बैटिंग करने के लिए, ज़्यादातर बैटिंग करने के, क्योंकि बॉलर की तो मौत ही है उधर <laughs> रबर बॉल पे, तो बैटिंग करने में मज़ा आता है। अभी दो तीन साल से मैं लगातार रेनी सीजन भी खेल रहा हूँ और बहुत मज़ा आता है उसमें उसमें भी। तो लाइट बॉल पे शायद मैं उतना रेफर नहीं कर-, करता क्योंकि मेरे को उधर बॉलिंग करने में मूड ही नहीं होता लाइट बॉल पे, क्योंकि बहुत हल्का बॉल होता है, ना पेस जाता है ना कुछ। तो ये दोनों ये जो है हार्ड टेनिस और रबर बॉल पे मैं थोड़ा ज़्यादा फोकस्ड हूँ।
अभी अक्षय, मैं आपको एक पूछना चाहता हूँ कि आपके घर से सपोर्ट कैसा है आपको क्रिकेट के लिए? मैं देख रहा हूँ कि आप तो क्रिकेट खेल रहे हो, आप जॉब भी करते हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ क्रिकेट ही खेलते हैं। बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे हैं कि सिर्फ क्रिकेट ही क्रिकेट, लेकिन आप जॉब भी करते हैं। जॉब में भी आपके जो सर है, आप तो अभी भी हाफ डे लेके आए हैं, तो मैं तो पहले आपके सर को धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि उन्होंने आपको हाफ डे सैंक्शन किया।
हम्म यस।
बहुत दिन से मैं अक्षय को एक्चुअली हम लोग देख रहे थे कि कब ये हम लोग वीडियो बनाए, लेकिन फाइनली आज वो दिन आ गया। तो घर से आपका सपोर्ट कैसे है?
एक्चुअली पापा ने क्रिकेट का आदत लगाया। हम जब बचपन में हम लोग थे तभी वो खुद जाके हम लोगों को, हमारे घर में टीवी नहीं था बचपन में, तो दूसरों के घर पे जाके मैच देखकर दिखा के, तो हम लोगों को भी वैसे होने खुद के हाथ से लकड़ी का बैट बना के हमके हाथ, हमारे हाथ में देते थे। हालांकि अभी पछता रहे हो कि इसको क्यों बैट दिया मैंने, <laughs> लेकिन पापा का सपोर्ट था पहले से, तो वही उनके बदौलत मैं आगे आगे बढ़ता रहा। फिर जब नौकरी के, नौकरी के लिए मैं जब थाने शिफ्ट हो गया तो इधर मेरे को सबसे बड़ा मैं धन्यवाद दूंगा मेरा जो बुआ का लड़का है सौरभ करके, कि उसने मेरे को ठाणे स्पार्टन टीम से मतलब मिलवाया और फिर वहाँ पे मेंबर सब हम लोग मिल गए। तो और जो मेरे को सपोर्ट मिला यहाँ पे, अभी जब जो अभी मैं हूँ यहाँ पे खड़ा हूँ खाली और खाली ठाणे स्पार्टन टीम की वजह से हूँ। जो मेरे सपोर्ट सिस्टम है वहाँ पे विकास है, सुमित है, प्रकाश है, गणेश लोखंडे, और जो लल्लन है जो पूरे सेंट्रल में खेलते हैं, वो लल्लन कुंवर यादव करके, उनका भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहता है मेरे को। तो ऐसे लोग मेरे पीछे हमेशा खड़े रहे, इसके लिए मैं मतलब मेरा क्रिकेट कभी रुका नहीं। जब भी मेरा मतलब बुरा वक्त चल रहा था तभी भी वो मेरे पीछे एकदम खड़े थे कि यार हो जाएगा हो जाएगा। तो इसकी वजह से कभी क्रिकेट रुका नहीं, और बहुत ज़रूरी है ऐसे लोग अपने पीछे रहना, फिर कुछ भी हो जाए कुछ फर्क नहीं पड़ता।
आपने अभी बोला कि बुरा वक्त, तो ऐसा कौन सा ईयर था या क्या ऐसा बुरा वक्त आया था कि इसमें आप मतलब क्या क्या हुआ क्या था मतलब?
एक्चुअली हो रहा था कि बैटिंग ही नहीं हो रहा था, बॉलिंग में जाऊँ तो, तो दो तीन छः खा के आ रहा था। पूरा एक सीजन मेरा फ्लॉप में गया, दो हज़ार शायद उन्नीस की बात रहेगी है, उन्नीस बीस की। तो बहुत प्रॉब्लम हुआ था कि मतलब बैटिंग नहीं हो रहा, क्योंकि मैं मेरा टीम मेरे को कुछ नहीं बोल रहा था, लेकिन मेरे खुद को मन में लग रहा था कि यार मेरा टीम मेरे पे इतना भरोसा करके मेरे को भेज रहा है, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है। तो बहुत था, लेकिन मैंने बहुत काम किया, थोड़ा सा फिटनेस पे काम किया और फिर कमबैक किया मैंने लॉकडाउन के बाद। और जो कमबैक किया वो शायद अभी तक रुका नहीं हूँ मैं, बहुत अच्छा चल रहा है और चलेगा। और मैं अपनी मेहनत चाह जा रही हूँ, क्योंकि क्रिकेट में ऐसा है कि आप कभी पचास सौ भी मारेंगे लेकिन दूसरे दिन आप पहले बॉल पे आउट हो सकते हैं। तो क्रिकेट है ना एक अच्छा ग्रेट लेवलर, लेवलर है अपना, कि वो लेवल पे रखता है। आप ज़्यादा हवा में उड़ेंगे तो वो आपको नीचे डालेगा।
तो मैं बात हमें हमेशा मेरा याद रखता हूँ कि वो बात कि मेरे को कितना भी अच्छा खेलूँ या कितना भी बुरा वक्त आने दो, अपना डटे रहना है, अच्छा खेलना है, अपने टीम के लिए खेलना है। तो मैं कभी अपना खुद का कभी सोचा नहीं और कभी से नहीं सोचूंगा कि अपने टीम के, क्योंकि क्या पता है मेरे को, मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि अगर अपन खुद के लिए खेलेंगे ना तो आप खुद के लिए खेलते रहे, फिर आपको कोई पूछेगा नहीं। लेकिन आप जब टीम के लिए खेलेंगे ना तो आपको खुद का भी परफॉर्मेंस बढ़ेगा और आपको बाकी के लोग भी आपको मानेंगे कि यार हाँ ये बंदा है। तो हमेशा यही कोशिश रहती है मेरी।
ओके दोस्तों, तो अभी बहुत बातें हो गई अक्षय के साथ। तो अक्षय ने मुझे ये पूछा था पहले वीडियो शुरू करने से पहले कि वो भी मुझे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं।
यस।
तो आज इस वीडियो में आ, आ, कोई जो गेस्ट है वो मुझे क्वेश्चन पूछेंगे, <laughs> तो मैं ट्राई करूँगा आंसर देने की। तो चलिए पूछे।
तो सबसे पहले मैं दादा को पूछना वही चाहता था कि मैंने बहुत दिन से वो मेरे मन में था कि ये जो टेनिस बैट चैलेंज का कंसेप्ट है आपका, वो आ, मतलब आपके दिमाग में कैसा आया कंसेप्ट ये टेनिस बैट चैलेंज का?
टेनिस बैट चैलेंज का जो कॉन्सेप्ट था वो एक्चुअली मेरे मन में ऐसा बहुत पहले से नहीं था। मतलब मैं एक सोचता था कि बैट्समैन ऑलराउंडर जो है उसको एक एक अलग ही हम लोग एक कंपटीशन करें। क्या होता है कि जैसे कि आपने देखा होगा कि एक अच्छा प्लेयर है, जब भी टीम बनती है तभी ये होता है कि अच्छे अच्छे प्लेयर्स को पीछे बैटिंग के लिए जाना पड़ता है, पीछे मतलब बॉलिंग भी कभी मिलती नहीं है। हालांकि वो अपने एरिया में बहुत अच्छा बॉलर है लेकिन उसको बॉलिंग मिलती नहीं है। तो मैं कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट सोच रहा था कि उसको पूरा पूरा चांस मिले, उसकी पूरी तरह से वो बैटिंग कर पाए, पूरी तरह से वो बॉलिंग कर पाए और लोग उसको देखें, और उसके सामने सिर्फ एक ही प्लेयर को आउट करना है।
हम्म
और ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट मैं सोचा, थोड़ा सा चेंजेस किए, ये चेंजेस किए, वो चेंजेस किए और फाइनली वो कॉन्सेप्ट बनाया। तो जो पहला टेनिस बैट चैलेंज वन जो किया था मीरा रोड में, तो वहाँ पे कोई विनर नहीं हो पाया, लेकिन थोड़ा सा उसमें कॉन्सेप्ट चेंज किया मैंने, थोड़े रूल्स चेंज किए और टेनिस बैट चैलेंज टू किया और वो सक्सेस रहा।
हम्म।
और आप ही तो बने <laughs> हमारे सी के किंग के विनर।
हाँ, तो मैं बोल रहा था कि आपने मेरे को कहाँ पे देखा था और मतलब आपका दिमाग में कब ख्याल आया कि यार ये बंदा मेरे टीम में मतलब मेरा टेनिस बैट चैलेंज खेलेगा?
सबसे पहली बात तो अ, akshay mahadik जो है इनका तो मुझे नाम ही नहीं पता था। <laughs> मैं जस्ट हमारे वीरेश्वर के टीम में आया था खेलने के लिए और ये साल मतलब मैं ये साल से ही खेलना मतलब मैंने स्टार्ट किया 2022 से वीरेश्वर में कम्प्लीटली मैंने खेलना स्टार्ट किया। तो मैंने अक्षय को आ, देखा था कि ऐसा कुछ तो विकेट वगैरह निकाला था किसी का या कैच पकड़ा था तो ऐसे आके या ऐसा मैंने देखा था।
हाँ हाँ।
तो हाफ़ पैंट वाला ये बंदा मेरे दिमाग में था और मैंने फिर हमारे वीरेश्वर के टीम में से किसी को पूछा, यार ये बंदे का नाम क्या है? ऐसा है। मैंने अक्षय की कभी बैटिंग नहीं देखी बॉलिंग भी थोड़ी थोड़ी देखी बैटिंग कभी नहीं देखी, लेकिन उसका जो जोश था वो मैंने देखा अक्षय का और मैंने उसको सिलेक्ट किया और मेरा पिक अच्छा था।
<laughs> थैंक you
ओके और दूसरा कोई सवाल?
और मैं अभी जो अब सीके किंग टीम अपन ने बनाई है, अभी मैं मेरे को भी आपने इंक्लूड किया है, वो बहुत अच्छा टीम था, बहुत अच्छा टीम खेल भी रहा है, दो तीन टूर्नामेंट अपन ने खेले। तो वो टीम के बारे में आपके आपको कब ख्याल आया और आप भी वो टीम का आगे भी आप कुछ सोचा है क्या होने वाला है क्या नहीं कुछ? क्योंकि इतना अच्छा टीम भी बना है अपना अभी।
ओके सी के किंग इलेवन जो अभी मैंने टीम बनाया है तो मैंने वही मतलब एक आ, आ, मतलब सोचा कि नए नए प्लेयर्स जो है जिनको चांस नहीं मिल रहा है या जिनको टूर्नामेंट खेलने में चांस नहीं मिल रहा है तो उनको हम इंक्लूड करें। तो सी के किंग इलेवन ये जो टीम है इसमें सारे के सारे ऑलमोस्ट नए प्लेयर है।
यस
ज़्यादा ऐसे ज़्यादा मतलब जिनका नाम है क्रिकेट में ऐसा कुछ नहीं है। एकदम वीरेश्वर के कुछ प्लेयर हैं हमारे आपके स्पार्टन के कुछ प्लेयर है थोड़े बाहर के हमारे कलवा के हैं प्लेयर तो ऐसे कुछ प्लेयर्स हैं जिनका अभी तक जितना नाम नहीं है।
यस
लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि ऐसा एक टीम बने जिसमें सी के किंग ये जो ब्रांड है उसका भी नाम हो और आप जैसे प्लेयर का भी नाम हो। तो अभी सी के किंग इलेवन ये जो टीम है तो रेनी सीज़न के लिए हमें कुछ एक अच्छे स्पॉन्सर मिले हैं। तो वो हमें मानसून एडिशन के ऐसे सीवलेस टी शर्ट देने वाले हैं। तो ये वीडियो जल्दी आएगा हमारे चैनल पे और टोटल फोर्टीन टी शर्ट्स है। तो जो हमारा ग्रुप है सी के किंग इलेवन का, उसमें हमने ये फ़ोटोग्राफ्स डाल दिए और इंस्टाग्राम पे भी मैंने ये सारे फ़ोटोग्राफ्स पोस्ट किए हैं। आप हमारे इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो कीजिए। तो अभी सी के किंग में अभी आगे मैं बताना चाहता हूँ कि सी के किंग में आगे आगे मर्चेंडाइज आने वाले हैं। तो सबसे पहले कैप्स आने वाले हैं सी के किंग के, सी के किंग इलेवन के, और शायद बैट भी आ जाए। सी के किंग इलेवन की खास एक बैट हम आ, मैं सोच रहा हूँ बनाने का, वो एक अच्छी बैट रहेगी और बहुत ज़बरदस्त बैट रहेगी। तो ये एक ऐसा बैट मैं सोच रहा हूँ। और और एक मैं कहना चाहता हूँ कि हम लोग अभी ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं टूर्नामेंट्स खेलने के लिए। तो हम लोग अभी ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि हम लोग किसी के साथ सीरीज़ खेलें। तो हम मोस्टली क्या कर रहे हैं कि कोई कोई जो थाने के टीम्स है उनके साथ सीरीज़ खेल रहे हैं, आठ ओवर के तीन मैचेस खेल रहे हैं। तो उसमें क्या हो रहा है कि पूरे पूरा जो बैट्समैन जो है उसका स्किल्स दिख रहा है, उसकी बॉलिंग दिख रही है। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि पूरा हम लोग बॉलर को चांस दे रहे हैं, बैट्समैन को भी चांस दे रहे हैं। और मेरा एक्चुअली ये होता है कि हर एक मैच में वही बैट्समैन को आगे नहीं भेजना है।
बराबर।
अगर आपको मैंने भेजा ओपनिंग में तो सेकंड मैच में आप ओपनिंग नहीं करोगे, ये आपने देखा होगा।
ओपनिंग नहीं करेंगे, बराबर। हम्म।
तो इसकी वजह से इसकी वजह से हम लोग सीरीज़ अभी ले रहे हैं। तो अगर कोई ऐसी टीम है मुंबई में जो ये वीडियो देख रही है और रेनी सीज़न क्रिकेट खेलना चाहती है हमारी सीके किंग इलेवन से, तो आप मुझे ज़रूर कांटेक्ट करना। बस जो विकेट है वो हमें सीमेंट विकेट की ज़रूरत है, तो वहाँ पे हम लोग ज़रूर आपके साथ खेलने आएंगे। तो चलिए दोस्तों, अभी आ, सारे सवाल जवाब हो गए और मैंने भी कुछ आपके लिए आ, कुछ एक नया सीके किंग इलेवन के बारे में मैंने आपको बताया। तो अभी इस वीडियो का सबसे बेस्ट पार्ट, अभी अक्षय यहाँ से कुछ शॉपिंग करेंगे। टी शर्ट्स आए हैं सेवेंटी सेवेंटी के नए, और सबसे पहले तो ये टी शर्ट तो उन्होंने पहले पिक कर लिया है। अभी देखेंगे और कौन से कौन से टी शर्ट वो ले रहे हैं। और सेवेंटी सेवेंटी akash sports की तरफ से अक्षय को एक बैट हम लोग देंगे। तो ये है वो बैट जो अक्षय को पसंद आई है, और ये बैट akash sports की तरफ से, यानी कि सेवेंटी सेवेंटी akash sports की तरफ से हम लोग अक्षय को दे रहे हैं। तो चलिए अभी अक्षय शॉपिंग करेंगे टी शर्ट्स का, तो देखते हैं वो कौन से कौन से अभी और टी शर्ट सिलेक्ट करते हैं। ओके दोस्तों, तो फाइनली अक्षय ने यहाँ से कुछ टी शर्ट लिए हैं, और ये वो पहला टी शर्ट है, ये फुल स्लीव्स वाला। उसके बाद में इंडिया का मेरा फेवरेट ये टी शर्ट वाइट वाला, और इसमें इसके बाद वापस से इंडिया का ये ब्लू टी शर्ट जो कि ब्लू आर्मी हमारी जो इंडियन टीम ये जो फेवरेट जो कलर है हमारा। और इसके बाद में ये लास्ट वाला ब्लू टी शर्ट, तो ये भी बहुत अच्छा टी शर्ट है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो कैसा था आप मुझे ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताइए, और हमारे इंस्टाग्राम को आप ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग कस्टमर के पोस्ट हमारे आते रहते हैं, और नए-नए जो बैट्स आते हैं उनका भी जो वीडियो लॉन्च होता है उसके पहले वहाँ पे पोस्ट आते रहते हैं। तो चलिए, अगर आपने tennisbats.com को विजिट नहीं किया है तो एक बार ज़रूर आप tennisbats.com पे विजिट कीजिए, और हमारा जो चैनल है tennis bats उसको भी आप फॉलो कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपको एक अगले वीडियो में एक नए प्लेयर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।